हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो जैसा कि हम लोग देख रहे थे BCS-012 का दिसंबर 2023 का सॉल्यूशन, ठीक है। ये इस प्लेलिस्ट का थर्ड वीडियो है और इससे पहले मैंने क्वेश्चन नंबर 1 का ए बी सी डी बना के दे दिया है और आज हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं क्वेश्चन नंबर ई। तो देखिए ये क्वेश्चन कह रहा है if y is equal to a e to the power m x plus b e to the power minus m x plus four, तो शो that ये वाला, ठीक है। तो देखिए ये भी क्वेश्चन ना बस दिखने में ऐसा लग रहा है कि अरे यार क्या क्या चीज़ दिया हुआ है, हार्ड होगा, पर ऐसा कुछ नहीं है। देखिए बिल्कुल आराम से बन जाएगा ये क्वेश्चन। तो यहाँ देखिए हम लोग को क्या दिया हुआ है, तो सॉल्यूशन यहाँ पे we have y is equal to लिख दिया है। अब देखिए ये जो y है हम लोग इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे। अब देखिए आप लोगों में से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो बिल्कुल ही BCS 12 को नहीं पढ़े होंगे और उनको कुछ भी आइडिया नहीं होगा और वो भी देख रहे होंगे, और कुछ लोगों को आइडिया होगा। तो देखिए डिफ्रेंशिएट आप लोगों में से बहुत लोगों को पता होगा, बहुत लोगों को नहीं पता है। तो मैं इस वीडियो में जिनको बिल्कुल नहीं पता है तो मैं जैसे इस वीडियो में बोल रहा हूँ उसको बस फॉलो करते जाइए। तो यहाँ देखिए हम लोग क्या करेंगे, इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो differentiate both side with respect to x, ठीक है, ऐसे आप लिख दीजिएगा डिफ्रेंशिएट। तो यहाँ पे देखिए हम लोग डिफ्रेंशिएट करेंगे तो यानी कि y का डिफ्रेंशिएशन क्या हो जाता है, तो d y by d x, ठीक है, इज इक्वल टू इसका डिफ्रेंशिएट करेंगे तो वही लिख दिया है डी बाई डी एक्स, ये डिफ्रेंशिएशन का फॉर्म होता है, और इस पूरे का डिफ्रेंशिएशन कर रहे हैं तो वही लिख दिया है ब्रैकेट में a e to power m x पूरा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आगे हम लोग सॉल्व करेंगे तो अब इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे। तो पहले ये डी बाई डी एक्स है इसके साथ होगा, फिर डी बाई डी एक्स का इन सब के साथ होगा डिफ्रेंशिएशन। तो यहाँ पे देखिए वही लिखे हैं, तो पहले का करेंगे हम लोग इसके साथ a e to power m x. तो जब हम लोग ऐसा कोई फॉर्म लेता है ना तो ये जो ए वैल्यू है ना ये हम लोग का कांस्टेंट वैल्यू है, ठीक है। तो कांस्टेंट वैल्यू क्या होता है ना, वो बाहर निकल जाता है, यानी कि ए जो है हम लोग का यहाँ पे ए हो जाएगा बाहर, ठीक है। इसको आप ऐसे समझिए, हम लोग पहले डी बाई डी एक्स कर रहे हैं इसको a e to the power m x, ठीक है। तो इसमें क्या होगा ना, पहले ये जो ए वैल्यू है ये बाहर हो जाएगा और हम लोग का इसके साथ मल्टी, इसके साथ इसका हम लोग का डिफ्रेंशिएशन होगा e to the power m x का। अब देखिए ये एक फार्मूला होता है हम लोग का डिफ्रेंशिएशन में, जब हम लोग ई का डिफ्रेंशिएशन करते हैं ना तो क्या होता है, ये जो ई पावर एम एक्स है ना ये पहले एक बार बाहर निकल जाता है e to the power m x, और फिर अंदर होता है डिफ्रेंशिएशन, ये जो वैल्यू बचा है यानी कि इस एम एक्स का, ठीक है, यानी कि इसके पावर में जो है उसका हम लोग का डिफ्रेंशिएशन होता है। ये फॉर्मूला है, ठीक है। मैं आपको एकदम लाइन ब्रेक करके बता रहा हूँ जिनको बिल्कुल भी आइडिया नहीं उनको। तो यहाँ देखिए ये इस चीज़ का डिफ्रेंशिएशन ऐसे होता है, पहले ये पूरा बाहर आ जाएगा, e to the power m x है तो ये पूरा बाहर आ गया, और फिर इसके पावर में जो है उसका डिफ्रेंशिएशन होगा, ठीक है। तो अब देखिए ये ए के साथ था तो यानी कि a into e to the power m x हो गया, है ना, e to the power m x हो जाएगा और उसके बाद d by d x m x होगा, है ना, ये ऐसे लिखाएगा। तो वही चीज़ को मैं यहाँ पे लिखा हूँ, a e to the power m x, ठीक है, पहले ए तो बाहर हो गया, फिर जब हम लोग इस e to the power m x का डिफ्रेंशिएशन करने गए तो पहले e to the power m x बाहर आ गया एक बार, और फिर अंदर किसका डिफ्रेंशिएशन होगा, तो डी बाई डी एक्स और ये एम एक्स का, तो एम एक्स हो गया, है ना, फिर प्लस, फिर जब हम लोग इसका डिफ्रेंशिएशन करने जाएंगे तो वही सेम रहेगा, बी हम लोग का कांस्टेंट तो बी बाहर आ जाएगा, फिर डी बाई डी एक्स किसका डिफ्रेंशिएट करेगा, e to the power minus m x का, तो इसमें भी क्या हो जाएगा, e to the power minus m x है तो वो एक बार बाहर आ जाएगा, और फिर क्या हो जाएगा, डी बाई डी एक्स होगा ये ऊपर वाले वैल्यू का, यानी कि माइनस एम एक्स का, और प्लस फोर, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे अगर किसी भी वैल्यू का होता है ना, अगर differentiation d by d x four का करोगे तो वो हम लोग का जीरो हो जाता है, किसी भी कांस्टेंट वैल्यू का करोगे, यहाँ पे फोर रहे, फाइव रहे, एक लाख रहे, कुछ भी रहे, तो उसका हम लोग का डिफ्रेंशिएशन जीरो हो जाता है, ठीक है। ये फॉर्मूला थे तो ये आप लोग को पता होना चाहिए। तो आप देखिए आगे हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। तो आप देखिए यहाँ पे same a to the power e m x same लिखा गया। अब देखिए इसका हम लोग जब डिफ्रेंशिएशन करने जाएंगे तो डी बाई डी एक्स, यहाँ पे एम और एक्स है, तो यहाँ पे एम जो वैल्यू है वो कांस्टेंट है, है ना। यहाँ पे जैसे ए था तो यहाँ पे एम कांस्टेंट है तो एम बाहर आ जाएगा, है ना, तो एम बाहर आ गया, तो अंदर क्या बचा, डी बाई डी एक्स। इसको आप थोड़ा और डिटेल में देख लेते हैं। डी बाई डी एक्स है तो यहाँ पे आ जाएगा एम एक्स, है ना, इसका हम लोग कर रहे हैं, इसको अच्छे से मैं बता रहा हूँ यहाँ पे। तो ये हो गया d by d x m x, तो इसमें देखिए एम कांस्टेंट है तो एम बाहर आ जाएगा, अंदर क्या बचा, d by d x, x का हम लोग डिफ्रेंशिएट करेंगे। अब देखिए ये जो होता है d by d x, x का जब हम लोग किसी का डिफ्रेंशिएट करते हैं तो उसका वैल्यू वन आता है, ठीक है। ये एक्स एक्स है, ठीक है, ये कोई कांस्टेंट वैल्यू नहीं है, ये एक्स एक्स ही है, और ये फॉर्मूला होता है डी बाई डी एक्स, अगर हम लोग एक्स का करते हैं तो उसका वैल्यू वन आता है। ये सिंपल फॉर्मूला याद कर लीजिएगा। तो यहाँ पे हो जाएगा एम इंटू वन, तो एम, तो वही हम लोग यहाँ पे किए, जब d by d x m x का करेंगे तो एम बाहर आ जाएगा, और डी बाई डी एक्स जब एक्स का होगा तो एक्स का वैल्यू वन होता है, तो एम इंटू वन एम हो गया। फिर यहाँ पे देखिए माइनस हो जाएगा साइन, देखिए प्लस था माइनस कैसे होगा वो देख लेते हैं अभी। तो यहाँ पे अभी प्लस समझ के चलिए। उसके बाद देखिए फिर वही d by d x m x का जब हम लोग करेंगे तो वही सेम, ये जो माइनस एम है ये बाहर आ जाएगा, तो इसलिए देख लीजिए माइनस एम था यहाँ पे प्लस था, तो ये माइनस माइनस सॉरी ये प्लस माइनस माइनस हो गया था, तो इसलिए हम यहाँ पे मैं, मैं माइनस लिख चुका हूँ, ठीक है। और फिर ये d by d x x का होगा तो वन आएगा, तो एम के साथ वन मल्टीप्लाई होगा तो वन ही एम ही आएगा, है ना, और ये ज़ीरो हट चुका है। अब देखिए ये वैल्यू आ चुका है सिंपल, अब इसको हम लोग लिख देंगे एकदम अच्छे से लिख देंगे, जैसे ये एम इधर है तो, तो वही लिख दिए ए एम, उसके बाद e to the power m x सब मल्टीप्लाई में minus b m e to the power minus m x, इसको सही फॉर्म में बस लिखें और कुछ नहीं किया एक्स्ट्रा, ठीक है। अब देखिए ये हम लोग डिफ्रेंशिएट किए, एक बार डिफ्रेंशिएट किए, यानी d by देखिए y का भी डिफ्रेंशिएट किया तो आप समझ गए होंगे ना, y का डिफ्रेंशिएट करना मतलब क्या ना, डी बाई डी एक्स और y। अब y का कोई वैल्यू नहीं है इसलिए इसको डायरेक्ट ऐसे लिख सकते हैं d y by d x, वही लिखे यहाँ पे भी, ठीक है, अलग कुछ नहीं है। एक बार डिफ्रेंशिएट किया तो हम लोग का ये वैल्यू आ गया है। अब हम लोग को इसको यहाँ पे देखिए, हम लोग को शो दैट करने बोला था d square y by d x square is equal to this, यानी कि ये जो है ना ये डबल डिफ्रेंशिएशन है, ठीक है, यानी एक बार डिफ्रेंशिएट किया तो ये हुआ, इसको डबल करना है इसलिए अब हम लोग दूसरी बार करेंगे। तो देखिए नाउ अगेन हम लोग डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या आ जाएगा, ये वाले वैल्यू को हम लोग अगेन डिफ्रेंशिएट करेंगे, ये जो आया है, ये जो हम लोग वैल्यू आया है तो d y by d x का वैल्यू है, तो इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे अगेन तो आ जाएगा d square y by d x square. अब इसको भी अगर लिखना चाहो तो मैं डिटेल में बता रहा हूँ, इतना आप लोग को लेकिन पता होना चाहिए। तो इसको हम लोग जब डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या आ जाएगा, यही डी के साथ ऊपर इंटर हो गया तो डी स्क्वायर बाई वाई और डी एक्स का हो जाएगा डी एक्स स्क्वायर। तो वही देखिए यहाँ पे लिखा हूँ, इसका डिफ्रेंशिएट किया तो क्या आ गया ये इज इक्वल टू, अब इस पूरे का भी हम लोग डिफ्रेंशिएट करेंगे तो वही लिख दिया डी बाई डी एक्स, ये बस लिख बताने के लिए कि डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं, और ये पूरा एज इट इज़ लिख दिए। अब वही सेम चीज़ जो पहले ऊपर किए वही करेंगे। तो अब इसका देख लीजिए, इसमें करेंगे तो ए एम, ए एम हम लोग का क्या वैल्यू था, कांस्टेंट वैल्यू था, है ना, इंटीजर वैल्यू था, तो ए एम बाहर आ जाएगा जब इसके साथ डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ए एम बाहर आ गया। उसके बाद फिर क्या बचा अंदर, तो डी बाई डी एक्स बचा, और फिर हम लोग इसका डिफ्रेंशिएट करेंगे e to the power m x का, तो e to the power m x है तो क्या होता है डिफ्रेंशिएशन फॉर्मूला हम लोग को पता है, अगर ई का कर रहे हैं तो पहले वो बाहर आ जाएगा, तो e to the power m x है वो पूरा बाहर आ गया, और फिर अंदर किसका डिफ्रेंशिएट करेंगे तो डी बाई डी एक्स ऊपर वाले वैल्यू का एम एक्स का, सेम एज इट इज़, इसी तरह से दिमाग उसी तरह से लगाना है। फिर देखिए माइनस का साइन है, फिर जब डी बाई डी एक्स इस पूरे पे होगा तो ये बी और एम जो है वो तो कांस्टेंट वैल्यू है, बाहर आ जाएगा। फिर ये डी बाई डी एक्स इसको जब डिफ्रेंशिएट करने जाएगा तो e to the power minus m x है वो एक बार बाहर आएगा, और फिर into d by d x किसका करेगा, माइनस एम एक्स का, है ना। फिर वही इसको करेगा तो फिर वही सेम चीज़ d by d x m x का करेगा, ये सेम एज इट इज़ लिखा जाएगा इतना दूर, और उसके बाद d by d x m का करेगा तो आ जाएगा हम लोग का एम एक्स का करेगा तो एम कांस्टेंट है तो एम बाहर आ जाएगा, और एम बाहर आएगा तो यहाँ पे देखिए एक एम है और ये वाला का एम बाहर आ गया तो एम स्क्वायर हो गया, है ना। इसका जब हम लोग डिफ्रेंशिएट किए तो क्या हुआ होगा, यहाँ पे देखिए d by d x m x किए, है ना, तो इसमें जब हम लोग किए तो क्या हो गया, एम बाहर आया और डी बाई डी एक्स हुआ एक्स का, है ना। तो ये एम जो था इसको ऐसे लिखते, यहाँ पे एम लिखते एक बार इसको करके, तो इसलिए यहाँ पे डायरेक्ट एम था तो m into m, m square कर दिए डायरेक्ट, लिखना नहीं पड़े, स्टेप बढ़ेगा। फिर यहाँ पे सेम, यहाँ पे माइनस का साइन है मान के चलिए, प्लस यहाँ पे आ जाएगा। फिर इसका जब हम लोग डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये माइनस एम है तो कांस्टेंट वैल्यू है तो ये बाहर आ जाएगा माइनस एम, तो यही इसलिए हो गया माइनस एम इंटू इस एम के साथ हो जाएगा तो माइनस एम स्क्वायर होगा, और यहाँ पे माइनस का साइन था इसलिए माइनस माइनस प्लस हो गया, और डी बाई डी एक्स है ना, और फिर देखिए एम का तो हो गया, लेकिन फिर वही है, फिर अंदर क्या बचा, एक्स बचा, तो d by d x x हम लोग को पता है वन होता है, तो वही वन का तो वन ही हो जाएगा, मल्टीप्लाई करेंगे तो सेम ही रहेगा, इसलिए हम लोग वहाँ पे वन नहीं लिख रहे हैं। इसी तरह से यहाँ पे भी माइनस एम तो बाहर आ गया, बचा एक्स, तो d by d x, x का जब ये करते हैं तो हम लोग का फॉर्मूला क्या होता है, वन होता है, तो वन हो गया। अब यहाँ पे देखिए हम लोगों का कुछ कॉमन आएगा ये दोनों में से, तो देखिए हाँ एम स्क्वायर जो है ये दोनों में सेम है, तो हम लोग एम स्क्वायर को बाहर निकाल देंगे, अंदर क्या बचा फिर इसमें a e to the power m x बचा प्लस, और इसमें क्या बचा बी, एम स्क्वायर तो बाहर चला गया तो बचा e to the power minus m x. अब देखिए यहाँ पे लिख दिए, ये देखिए, तो हम लोगों ने इसको प्रूव कर दिया m square is equal to y minus four, और ये हो गया हम लोग का आंसर, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ये, अ, इसका वैल्यू हम लोग वाई माइनस फोर के बराबर कैसे लिख दिए है ना, a to the power m x. तो यहाँ देखिए जो हम लोग का ये इक्वेशन दिया था, इस इक्वेशन को हम लोग ऐसे लिख सकते हैं ना, अगर, अ, a to the power e m x, यहाँ पे देखिए a to the power e m x है, बी ये है सेम है हम लोग का, इसी की तरह है, तो इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, इस प्लस, अ, प्लस फोर को अगर इधर लेके आ जाएंगे वाई माइनस फोर कर देंगे तो हम लोग का क्या आ जाएगा यहाँ पे a to the power m x plus b e to the power m x, है ना। तो यही वैल्यू था, तो यहाँ पे हम लोग का इसकी जगह पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, तो वाई माइनस फोर लिख सकते हैं। तो वही किया a to the power m x और b to the power m x की जगह पे वाई माइनस फोर कर दिए, ये जो हम लोग को गिवन इक्वेशन था उसी से, ठीक है। तो ये है हम लोगों का, यहाँ पे हम लोग प्रूफ कर दिए, ये हम लोग को प्रूफ नहीं करना था, ये हम लोग को शो that करना था डबल डिफ्रेंशिएशन करने के बाद, तो ये हम लोग का वैल्यू आ चुका है और यही हो गया हम लोग का आंसर, ठीक है। अब देखिए इसमें कन्फ्यूज़न हो सकता है लोगों को कि अगर जिनको फॉर्मूला नहीं पता होगा वो कंफ्यूज हो जाएंगे, और जिनको फॉर्मूला पता है वो तुरंत बना लिए होंगे। और अभी आप लोग को फॉर्मूला पता चल चुका है सबके बारे में, जैसे e to the power x रहता है तो उसको कैसे डिफ्रेंशिएट करते हैं, पहले e to the power x को बाहर निकाल लो, है ना, उसके बाद फिर, ए, उसके पावर में जो है एक्स को उसको डिफ्रेंशिएट कर दो। हम लोग को ये पता चल चुका है अगर किसी कांस्टेंट वैल्यू का करेंगे तो वो ज़ीरो ही आता है, यानी कि फोर रहे, फाइव रहे, फाइव हंड्रेड रहे या फाइव थाउजेंड रहे, उसका वैल्यू सॉरी जीरो ही आता है, है ना। और फिर एक होता है d by d x, x का फॉर्मूला अगर एक्स रहता है उसके अंदर तो वो वन होता है। तो ये सब फार्मूला था, फार्मूला समझ आइए। अगर पूरा डेप्थ में जाने की कोशिश मत कीजिएगा दो चार दिन में, ठीक है, नहीं हो पाएगा, इसलिए जैसे बताया हूँ उतना बस करते जाइए, आराम से हो जाएगा, ठीक है। तो ये था क्वेश्चन नंबर वन का ई। अब आइए हम लोग देख लेते हैं वन का एफ। तो यहाँ पे देखिए, if alpha beta are roots of this equation and, uh, alpha square plus beta square is equal to ten, तो फाइंड के, ठीक है। यानी कि हम लोग को ये इक्वेशन दिया हुआ है और हम लोग को ये वैल्यू दिया हुआ है, अब बोल रहा है के का वैल्यू को फाइंड करने के लिए।
तो यहाँ पे देखिए हम लोग इसको लिख सकते हैं, ये एज इट इज़ लिख दिए x square minus two x two k x plus x square minus one, ये वाला इक्वेशन इक्वल टू ज़ीरो, ठीक है, इसको सेम लिख दिए। अब देखिए जब ये अल्फा बीटा वाला फॉर्मूला आता है ना, मतलब इसमें ऐसे भी क्वेश्चन एग्जाम में आते रहते हैं, रूट्स फाइंड करने बोल रहता है, तो वो भी बन जाएगा। तो यहाँ पे देखिए इसको हम लोग को इसके फॉर्म में, अ, मान लेना है, ठीक है, हम लोग को दिया रहता है गिवन वैल्यू, तो a x square plus b x plus c is equal to zero. तो ये वाला जो इक्वेशन है ये इक्विवेलेंट है इसके, ठीक है, ये गिवन रहता है हम लोग को पहले से हमेशा से, फॉर्मूला समझ के चलिए। तो यहाँ पे देखिए ये भी ए एक्स स्क्वायर, तो एक्स के स्क्वायर के फॉर्म में है, फिर बी एक्स है तो बी एक्स है, यहाँ पे कोई भी वैल्यू है ये सब तो कांस्टेंट है, चेंज होते रहता है, ये फॉर्म है। फिर यहाँ पे ये जो एक्स स्क्वायर माइनस वन है ये सी के जगह पे है। तो यहाँ पे जब हम लोग इक्विवेलेंट किए तो हम लोग को पता चल चुका है ए का वैल्यू क्या है, यहाँ पे देखिए एक्स स्क्वायर के साथ जो इंटू में है वो है ए, तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर के साथ कुछ नहीं है यानी वन है, तो इसलिए हम लोग का ए का वैल्यू क्या आया वन, है ना। फिर बी का वैल्यू देखिए बी एक्स है, तो जब हम लोग इसके साथ किए तो एक्स के साथ क्या इधर मल्टीप्लाई में है, तो माइनस टू एक्स टू के है, तो इसलिए हम लोग का बी का वैल्यू क्या आ गया माइनस टू के। फिर यहाँ पे देखिए कांस्टेंट क्या बचा, सी क्या बचा, तो सी हम लोग का है के स्क्वायर माइनस वन, ठीक है। इसको हम लोग ऐसे मैंने यहाँ पे कर दिया ताकि हम लोग को सी का वैल्यू पता चल चुका है, ये पूरा है, सिर्फ ये नहीं है ये भी है पूरा ये सी, क्योंकि ये तो हो गया एक्स स्क्वायर का पार्ट, ये हो गया एक्स का पार्ट, बचा क्या सी, तो ये सी का पार्ट पूरा हो गया, तो k square minus two, k square minus one हो गया हम लोग का सी। अब देखिए हम लोग को ए बी सी पता चल चुका है, तो आप देखिए इसको क्या करेंगे, रूट्स निकालेंगे, तो सम ऑफ रूट्स और प्रोडक्ट हम लोग को निकालना होगा। तो यहाँ पे देखिए सम ऑफ रूट्स, तो सम ऑफ रूट्स यानी कि अल्फा प्लस बीटा है ना, तो alpha plus beta is equal to minus b by a, ये फॉर्मूला है, ठीक है। रूट्स का अगर हम लोग जब दो रूट को ऐड करते हैं तो वो इक्वल टू होता है माइनस बी बाई ए के, तो ये आप लोग को याद करने वाला चीज़ है। तो सम ऑफ रूट्स यानी alpha plus beta is equal to minus b by a, ठीक है। तो alpha plus beta is equal to minus b, b का जो फॉर्म, बी का वैल्यू है वो पुट कर दीजिए, तो माइनस, और बी का क्या वैल्यू है माइनस टू के, इसलिए हम लोग यहाँ पे लिख दिया माइनस टू के और डिवाइडेड बाई ए, ए का वैल्यू क्या है वन है, तो वन लिख दीजिए, ये माइनस माइनस कट गया तो हम लोग का क्या वैल्यू आया टू के, ठीक है। देखिए सम निकल चुका है, अब हम लोग प्रोडक्ट निकालेंगे, तो प्रोडक्ट ऑफ रूट यानी कि ए इंटू बी, सम मतलब सम ऐड कर रहे, प्रोडक्ट मतलब मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो alpha plus alpha multiply beta, ठीक है। तो ये हम लोग का दूसरा फॉर्मूला आता है, अगर प्रोडक्ट करते हैं तो क्या आता है, इक्वल टू होता है वो सी बाई ए के, है ना। रू सम करते हैं तो माइनस बी बाई ए और प्रोडक्ट करते हैं तो सी बाई ए, ये याद करने वाला याद कर लीजिएगा। अब बस, तो alpha beta is equal to c का वैल्यू क्या है, तो के स्क्वायर माइनस वन है ना, सी का वैल्यू है के स्क्वायर माइनस वन और ए का वैल्यू क्या है वन है, तो k square minus one divided by one is equal to क्या हो गया के स्क्वायर माइनस वन।
अब यहाँ देखिए हम लोग को alpha plus sum of root पता चल चुका है, प्रोडक्ट ऑफ रूट पता चल चुका है। तो अब हम लोग क्या करेंगे, ये जो बोला है ना, ये जो है alpha, alpha square plus beta square is equal to ten, इसमें पुट करेंगे। अब यहाँ से हम लोग को की का वैल्यू को लाएंगे, ठीक है। तो यहाँ देखिए लिख दिए। अब ये देखिए ये फॉर्मूला है हम लोग का कोई A square plus B square का फॉर्मूला है ना, तो इसको लिख सकते हैं A square plus B square का फॉर्मूला आपको पता होगा क्या होता है, तो A square plus B square minus two A B है ना। तो वही लिखें अल्फ़ा स्क्वायर, यहाँ पे एक ए की जगह पे अल्फ़ा है, बी की जगह पे बीटा है, तो alpha square plus beta square minus two alpha beta, two A B यानी टू अल्फ़ा बीटा, ठीक है। तो ये हम लोगों ने A square plus B square के फॉर्म में इसको ब्रेक कर दिया, इज इक्वल टू टेन, ठीक है। अब आगे इसको देखिए, तो यहाँ देखिए इसको हम लोग क्या करेंगे, ये देखिए दोनों है alpha square plus beta square, दोनों के साथ स्क्वायर है। तो मैं बताया था इससे पहले वाले किसी क्वेश्चन में कि अगर दोनों के साथ स्क्वायर होता है तो उसका हम लोग होल स्क्वायर कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये अल्फ़ा प्लस बीटा है, तो अल्फ़ा प्लस बीटा का होल स्क्वायर, ठीक है, इनको इस फॉर्म में लिख दिए, minus two alpha beta is equal to ten, ये सेम रह गया, ठीक है। अब देखिए इसको हम क्यों लिखे हैं अल्फ़ा प्लस बीटा के फॉर्म में, यहाँ पे देखिए अल्फ़ा प्लस बीटा, ये जो हम लोग सम फाइंड किए थे यहाँ पे काम आ जाएगा अब, है ना। अब पता चला क्यों सम फाइंड किए थे, क्योंकि हम लोग को यहाँ पे आगे जब हम लोग इसको सॉल्व करते हैं तो हम लोग को वैल्यू पुट कर सकते हैं आराम से। तो हम लोग का sum of roots alpha plus beta, इसका वैल्यू क्या आया था, तो टू, टू के आया था, है ना। अल्फा प्लस बीटा का वैल्यू आया था हम लोग का टू के, तो यहाँ पे हम लोग अल्फा प्लस बीटा की जगह पे लीजिएंगे टू के और इसका होल स्क्वायर है, तो इस whole square square minus two alpha beta, ये क्या है, प्रोडक्ट है, है ना, alpha beta, alpha into beta. तो इसका वैल्यू क्या आया था प्रोडक्ट का, तो के स्क्वायर माइनस वन आया था, तो बस टू और इसकी जगह पे लिख देंगे के स्क्वायर माइनस वन। आप समझ रहे हो ना सब कुछ, सम निकालने का, प्रोडक्ट निकालने का फ़ायदा आप पता चल रहा है, और इज इक्वल टू हो चुका है टेन, ठीक है। आप इसको नॉर्मली सॉल्व कीजिए, खुद से कोशिश कीजिए सॉल्व करने का, है ना, इतना तो पता चल चुका है, आप सॉल्व करके वैल्यू ले आइए, आशा करते हैं किए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, टू के का होल स्क्वायर यानी कि टू के यानी कि फोर के स्क्वायर माइनस इस टू का इस पूरे के साथ हो जाएगा तो क्या हो जाएगा टू के स्क्वायर फिर ये देखिए ब्रैकेट हट जाएगा तो ये माइनस यहाँ का माइनस के साथ हो जाएगा तो माइनस माइनस प्लस हो गया और ये हो गया प्लस टू, ये हो गया इक्वल टू टेन, है ना। अब देखिए इसको हम लोग आगे सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा फोर के स्क्वायर माइनस से टू के स्क्वायर माइनस होगा तो क्या बचेगा टू के स्क्वायर और ये प्लस टू का plus two is equal to ten, है ना। इन दोनों में से अब देखिए टू कॉमन निकल जाएगा तो टू कॉमन निकला, अंदर क्या बचा के स्क्वायर और यहाँ पे प्लस और ये टू बाहर निकल चुका है तो अंदर क्या बचा सिर्फ वन, है ना, इक्वल टू टेन।
अब हम लोग इसको इस टू ये इधर मल्टीप्लाई में इधर आके डिवाइड में हो जाएगा, तो k square plus one is equal to five, और ये फिर प्लस वन है इधर आके हो जाएगा माइनस वन, यानी पाँच में से एक गया तो चार बचा, तो k square is equal to four हो गया, है ना। इसको जब हम लोग आगे सॉल्व करेंगे तो ये स्क्वायर है तो इधर आके रूट में हो जाएगा, पता है आप लोग को इक्वल टू के इधर आता है तो रूट हो जाता है, तो यहाँ पे आ गया k is equal to root under four, और ये प्लस माइनस होता है, तो यहाँ पे के का वैल्यू क्या आ चुका है, प्लस प्लस माइनस टू आ चुका है, है ना। तो बस यही था, देख रहे कितना सिंपल सा आराम से, एकदम कोई ज़्यादा हार्ड नहीं था, एकदम एक ही लाइन एक ही पेज में बन चुका है हम लोगों को। हम लोग यहाँ से इसको इक्वेट करके ए का वैल्यू फाइंड कर लिए, बी का वैल्यू फाइंड कर लिए, सी का वैल्यू फाइंड कर लिए, उसके बाद सम ऑफ रूट निकाले, प्रोडक्ट ऑफ रूट निकाले, और ये वाला जो हम लोग को वैल्यू दिया था इसमें हम लोग को सम ऑफ रूट का वैल्यू पुट कर दिए, प्रोडक्ट ऑफ रूट का वैल्यू पुट करके लास्ट में के का वैल्यू निकाल दिए, ठीक है। तो बस यही था ये क्वेश्चन। और अगर आप लोग को ये वाला पीडीएफ चाहिए होगा बी सी एस ट्वेल्व का दिसंबर दो हज़ार तेईस का सॉल्यूशन वाला पीडीएफ, तो आप मेरे को सिंपली इंस्टा पे मैसेज कीजिएगा। आप क्या कीजिएगा, कुछ लिखने का ज़रूरत नहीं है, आप बस डायरेक्ट इस वीडियो का लिंक कॉपी कीजिए, वहाँ पे जाके सेंड कर दीजिए, मैं समझ जाऊँगा आपको ये वाला पीडीएफ चाहिए तो मैं आपको बता दूंगा। अच्छा हाँ, ये फ्री पीडीएफ नहीं होगा, पेड पीडीएफ है, तो मैं आपको, आपको बता दूंगा कैसे पे करना है। आप पे करोगे और मैं आपको विद इन टू मिनट्स ये वाला पीडीएफ प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है। अगर आप लोग इस चैनल पे नहीं हो तो मैं इस चैनल पे प्रॉपर पढ़ाई करवाता हूँ IGNOU BCA से related first second third fourth सभी सेमेस्टर का, तो वो भी आप चैनल पे एक बार जरूर चेकआउट कर लीजिए। प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में जाइए, देखिए, वहाँ पे आपके काम का कंटेंट बहुत सारा मिल जाएगा, ठीक है। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।